हेलो दोस्तों, नमस्ते, मैं हूं श्रीजा। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूं। आज मैं अपने तरीका से garam masala कैसे बनाती हूं इस वीडियो में शेयर करूंगी। चलिए चलते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ 1 कप धनिया लिया है, उसी कप से आधा कप जीरा डाली हूँ। उसके बाद इसमें सौंफ 2 बड़े चम्मच डाली हूँ और अजवाइन भी 2 बड़े चम्मच डाली हूँ। इसको अच्छे से भून लेना है, लो फ्लेम में ही रखना है। जैसे ही भून जाए एक प्लेट में निकाल दे रही हूँ और उसी पैन में ही मैं बाकी सारा चीज़ डाल दे रही हूँ। अगर आपके पास इसका अलावा और भी कुछ चीज़ें हैं masala का, वो भी आप ऐड कर सकते हैं। मैं उसी पैन में ही 2 बड़े चम्मच लौंग डाली हूँ और कुछ दालचीनी डाली हूँ। ध्यान रखिएगा दालचीनी ज़्यादा मत डालिएगा। उसके बाद मैं यहाँ बड़ी इलायची 5 को डाली हूँ और छोटी इलायची 10 को, और 3 गो चक्रफूल और 4 गो लाल मिर्च और 1 बड़े चम्मच शाही जीरा और कुछ दाने मेथी, 2 बड़ा पीस सौंठ और छोटा पीस जायफल, 3 पीस जावित्री और देसी गुलाब का पंखुड़िया सूखा वाला 1 बड़े चम्मच डाली हूँ। इसको लो फ्लेम में भून लिया है। मैं यहाँ पे तेज पत्ता डालना भूल गया है, आप ज़रूर ऐड कीजिएगा। इसको लो फ्लेम में अच्छे से भून लिया है। इसमें से अच्छा खुशबू निकलने के बाद इसको निकाल लिया है और अच्छे से ठंडा कर लिया है। उसके बाद मिक्सी जार में डालकर इसको फाइन पाउडर बना लिया है और इसको मैंने एयरटाइट कंटेनर शीशा में भर कर रख लिया है। ये पाउडर आप 6 से लेके 1 साल तक आराम से रख सकते हैं, पर इसको एकदम लॉक करके रखना है। बाहर भी रखे या फ्रिज में रखे, बार बार खोलना बंद करना ये सब नहीं, छोटा जार में डालकर रखिएगा डेली यूज के लिए। बाकी सारा एक बड़ा शीशा में भर कर रख लीजिए कहीं पे। ये बनाने का तुरंत से भी कुछ दिन के बाद इसका फ्लेवर कितना बढ़िया आता है। आप थोड़ा सा डालिएगा, खुशबू बहुत बढ़िया से पता चलता है। एक बार इस तरह से बनाकर देखिए, बहुत बढ़िया लगता है आपको। आपको इसमें जो भी Ingredients डाली हूँ समझ नहीं आया तो एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिए, उसमें मैं मेंशन करूँगी। ये वीडियो कैसा लगा है ज़रूर कमेंट करके बताइए। आपको अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, अपना दोस्त परिवार से इस वीडियो को शेयर कीजिए। यदि हमारा चेनल को पहले बार देखते हो आप तो सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।